हेलो एवरीवन, राधे राधे, हरे कृष्णा। तो आज लेकर के आई हूँ मैं Meesho shopping haul. बहुत सारे पार्सल जो मैंने रिसीव किए थे, जिसकी वीडियो मैं आपके साथ शेयर नहीं कर पाई थी, तो मैंने एक ही वीडियो बना दी है। तो ये देखिए, फ़र्स्ट पार्सल मेरा ये था जो मैंने rakshabandhan के लिए बनवाया था। जो मेरा आउटफिट था rakshabandhan का, उस पर मैचिंग मैंने बैंगल्स मंगवाई थी। तो ये मुझे rakshabandhan से पहले रिसीव हो गई थी। वीडियोस मैंने बना के रख ली थी, बट मेरे को इसको बिल्कुल भी अपलोड करने का टाइम नहीं था। तो ये देखिए, ये वाली बैंगल्स आई हैं मेरी। इसी तरह का मेरा, इसी कलर का मेरा सूट था, तो बहुत प्यारी वाली आई थी। बाकी कलर इसमें बहुत ज़्यादा महंगे थे, ये मुझे अच्छे प्राइस पे मिल गया था। ये मैंने मीशो से ऑर्डर किया था। मोस्टली मेरे इसमें जितने भी पार्सल हैं मीशो से ही हैं। तो ये देखिए कितना प्यारा लुक आया है इसका। और मैंने इसको rakshabandhan वाले दिन भी पहना था। आपके साथ मैं क्लिप शेयर करूँगी आगे। और इसके बाद मेरे पास ढेर सारे पार्सल और आए हुए थे। ये देखिए, ये बहुत सारे पार्सल थे, बट काफ़ी चीज़ें मुझे एक्सचेंज में भी डालनी पड़ी थी। तो चलिए देखते हैं दूसरा पार्सल जो हमारा हमें रिसीव हुआ है। तो ये वाला है, अभी इसे ओपन कर लेते हैं। इसके बाद इसमें रिसीव हुआ है मुझे सूट। ये मैंने अपने भाई की बेटी के लिए सूट मंगवाया था rakshabandhan का। तो ये राखी के लिए गिफ्ट था मेरे भाई की बेटी को। तो ये बहुत प्यारा सूट था कॉटन में, बट इसका साइज़ बिल्कुल भी सही नहीं था। ये मुझे अभी एक्सचेंज में डालना पड़ा था, जो कि मुझे rakshabandhan के बाद रिसीव हुआ था। तो rakshabandhan निकल चुकी थी। जब भी हम मीशो में कोई भी चीज़ एक्सचेंज के लिए डालते हैं तो वो बहुत लेट हमें प्रोडक्ट वापस मिलता है। तो चलिए थर्ड नंबर पे आते हैं। थर्ड नंबर ये है। अब इसमें देखेंगे कि इसमें हमें क्या निकलता है। बहुत बड़ा जैसा पार्सल था, मुझे याद भी नहीं था कि मैंने क्या-क्या ऑर्डर करवा दिया था। तो चलिए फ़िलहाल हम इसे ओपन कर चुके हैं। तो इसमें निकला है सूट, जो कि मैंने बहुत उम्मीदों से मंगवाया था सूट, और मुझे देखने में भी बहुत प्यारा लगा था, सिंपल एंड सोबर। और डिज़ाइन तो इसका इतना ज़्यादा मस्त था, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद था। पर जब मैंने इसे पहना ना, तो ये पूरा ऐसा लग रहा था जैसे बेडशीट ही ओढ़ ली हो अपने आप पे। तो मुझे बिल्कुल भी सही नहीं लगा। डिज़ाइन बहुत अच्छा था नो डाउट, बट मुझे अच्छा नहीं लगा था, इसलिए मैंने इसको रिटर्न कर दिया। स्टाइल भी नो डाउट इसका बहुत ज़्यादा अच्छा था, जिसको पसंद आया वो परचेज़ कर सकते हैं, बट मुझे पसंद नहीं आया। तो अब जाते हैं इस वाले पार्सल पे, अब देखते हैं कि इसमें क्या है। तो अब इसे ओपन कर लेते हैं। और पैकिंग से तो आपको पता लग ही जाता है कि ये मीशो का पार्सल है। तो ये मैंने दो कुर्ता पजामा अपने बेटू के लिए ऑर्डर किए थे। मेरे बेटू को पठानी सूट पहनने का बहुत ज़्यादा शौक़ था, तो ये मैंने ऑर्डर किए, जो कि दोनों ही बेकार निकले हैं। और बेकार इन द सेंस कि इनका बहुत बड़ा बड़ा साइज़ निकला है। और ब्लैक वाले को मैंने एक्सचेंज पे डाला था, और ये जो राधे राधे वाला था ये मैंने जन्माष्टमी के लिए ऑर्डर किया था, जिसमें कि साइज़ेज़ और अवेलेबल ही नहीं थे, तो इसलिए मैंने इसको वापस नहीं किया और इसे ऑल्ट्रेशन के लिए मैंने अपने टेलर भैया के पास छोड़ दिया था।
और इसके साथ निकली थी ये वाली वाइट वाले पजामा निकला था तो ये बहुत अच्छा था। ब्लैक वाला मैंने एक्सचेंज के लिए दिया था जो कि rakshabandhan पे नहीं आया था, वो भी उसके बाद ही मुझे रिसीव हुआ था, वो भी मैं आपको दिखाऊँगी। तो उसके बाद मुझे ये वाला पार्सल रिसीव हुआ है, इसमें मैंने मंगवाए थे शाखा पोला और मैंने बहुत ज़्यादा उम्मीद से मंगवाए थे कि मे बी ये बहुत अच्छे निकलेंगे। लुक वाइज ये बहुत ज़्यादा अच्छे थे, बट ये अंदर से था प्लास्टिक ही, जो कि मुझे ये लगता है कि शाखा पोला में प्लास्टिक नहीं होता है, एक अलग तरह का मटेरियल यूज़ होता है। ये प्रॉपर प्लास्टिक था, जिसके लिए मैंने इसे भी रिटर्न कर दिया था। प्राइस इसका फोर हंड्रेड समथिंग था और मैंने इसको वापस किया क्योंकि प्लास्टिक में मुझे नहीं लगता इतना ज़्यादा इन्वेस्ट करना अच्छी चीज़ है। अगर एक बढ़िया मटेरियल होता तो मैं मे भी इसको सोच भी लेती एक बार के। तो चलिए मैं आपको इसको पहन के बताती हूँ कि ये किस तरह की लुक दे रहा था। लुक में भी बहुत अच्छा लग रहा था ये देखिए, बट प्लास्टिक की वजह से मैंने इसे वापस कर दिया था। तो इसके बाद आता है बहुत ही स्पेशल गिफ्ट जो कि मैंने ऑर्डर नहीं किया था, वो हमें सामने से आया। ये देखिए मयंत्रा का। तो ये बेटू का पार्सल था और बेटू ने इसे अपने आप ही अनबॉक्स किया है। तो ये देखिए बेटू लगा हुआ है अपने आप से इसकी कटिंग करने और इसके अंदर से निकलने वाली एक स्पेशल चीज़ जो इसके लिए भेजी गई थी इसकी सिस्टर की तरफ से। तो इसकी बड़ी बहन की तरफ से इसको आई थी स्पेशली राखी पर राखी। ये राखी वाले दिन, राखी वाले दिन से एक, हाँ राखी वाले दिन ही पहुंच गई थी, बट हमने नेक्स्ट डे सेलिब्रेट किया था, तो सेम टाइम पे पहुंच गई थी। अगले दिन मैंने टीका कर दिया था। तो देखिए ये रिसीव हुई थी। इसके बाद ये राखी के बाद के पार्सल्स हैं जो मुझे रिसीव हुए थे, जो मेरी एक्सचेंज गई थी वो मुझे रिसीव हुई राखी के एक या दो दिन के बाद। तो ये देखिए वो वाला सूट चेंज होकर के आ चुका है। अब वही वाला मटेरियल था, वही सूट था, बिल्कुल डिटो, और साइज़ बिल्कुल बढ़िया आ चुका था। तो उसके बाद मैंने गुड़िया को ये सूट दे दिया था और इसी के बाद मुझे मिल गया था मेरे बेटू का भी पार्सल, जो इसका पठानी सूट था, बट वो नहीं पहन पाया उसको rakshabandhan पे। मेरे बेटे का बहुत मन था, बट चलिए फाइनली आ गया, कभी भी पहन सकता है। तो चलिए अब ये भी ओपन कर लेते हैं। ये राखी से सेकंड डे मिला था मुझे। तो ये देखिए ये वाला भी आ चुका है। मुझे अभी भी ये बड़ा लग रहा था बहुत ज़्यादा, लेंथ वाइज तो ये लंबा ही था, बट मेरे बेटू को पसंद था, फिटिंग इसकी मस्त आ गई थी, तो फिर मैंने इसे रख लिया। कपड़ा उतना अच्छा नहीं है, बट ये है कि आप अपने मन को तसल्ली दे सकते हैं, तो इसलिए मैंने ये कुर्ता पजामा रख दिया। और इसके बाद मैं आपको कुछ क्लिप दिखाऊंगी अपने rakshabandhan की, जिस तरह से मैंने सेलिब्रेट किया था। लड्डू गोपाल जी वाली वीडियो मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। तो ये सबसे पहला टीका था मेरे भाई की बाइक को, जो कि मैंने सुबह सुबह मुहूर्त में कर दिया था। और अपने भरे हुए मन से, भरी हुई आँखों के साथ मैंने ये टीका कर दिया था। ये है मेरी आउटफिट, इसके साथ मैंने बैंगल्स जो मैंने मंगवाई थी, ये देखिए मैंने वेयर की हैं। बट इस टाइम ना थोड़ा सा इमोशनल वाला टाइम आ जाता है मेरे लिए, और जिस जिसके साथ ऐसी स्टोरी हो चुकी होगी उसके लिए तो इमोशनल ही होगा। मेरे भाई की मेरे पास सिर्फ दो ही निशानियाँ हैं, एक उसका गिटार और एक उसकी बाइक। तो गिटार इस बार मेरे पास नहीं था, मैं हर साल उसको राखी बांधती हूँ और इस बार मेरे पास बाइक थी तो मैंने इस बार बाइक पे राखी बांध दी। तो यहाँ पे टीका करने के बाद फिर बेटू को तो पहले ही कर चुकी थी क्योंकि कोई भी साथ में नहीं था तो मुझे ही करना पड़ना था। अगर राखी पहुँच चुकी थी और मैंने उसका टीका कर दिया था। इसके बाद मेरा भाई आ गया था मुझे लेने के लिए। ये देखिए सुबह सुबह छः बजे के करीब, और यहाँ से बैठ करके हम गए घर इसको टीका करने के लिए। ये देखिए मेरी शक्ल सुबह सुबह कैसी हो रही है। बेटू बैठ चुका है गाड़ी में और भाई ने फटाफट से हमें पहुँचाया इतनी तेज़ तेज़ चला करके, क्योंकि मुहूर्त का टाइम निकलता जा रहा था और सुबह सुबह टीका करना था। हमने लास्ट डे टीका नहीं किया था। तो यहाँ से रवाना हो चुकी है हमारी गाड़ी। हम घर पहुँचेंगे, टीका करेंगे और उसके बाद थोड़ी देर रेस्ट करके घर वापस आएंगे। तो चलिए अभी चलते हैं हमारे साथ, आप भी सफ़र एंजॉय करो। ये मैंने सामान रखा है, इसमें मैंने टिक्के का सामान रखा था क्योंकि मैंने आपको बताया जैसे कि मेरे पार्सल मुझे रिसीव नहीं हो पाए थे तो मैंने राखी के बाद दिया था अपने भाई की बेटी को गिफ्ट। तो यहाँ पे मामू और मेरा बेटा यहाँ पे गप्पे मार रहे हैं बहुत अच्छी तरह से। यहाँ पे सफ़र गुजर रहा है। सुबह सुबह की ठंड हो चुकी है। तो हम पहुँचे, हमने सारा काम ख़त्म किया और फाइनली ये देखिए बड़ी मम्मी और ताई जी साथ में आ, साथ में आ रहे थे घर वापस, तो मैं इनके साथ घर वापस आ गई। इस तरह से रहा मेरा राखी का फेस्टिवल। राधे राधे, हरे कृष्णा।